अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। सो गाइस, प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने कुछ टैग्स के बारे में पढ़ा था, जिनमें हम लोगों ने इनपुट्स टैग के बारे में पढ़ा था कि हम लोगों ने वो कैसे यूज़ करने हैं, ठीक है। और हम लोगों ने ये सिलेक्ट्स और ऑप्शंस के टैग के बारे में पढ़ा था, ओपीटी ग्रुप हमारे पास क्या होता है, ये सब हम लोगों ने पढ़ा था। तो आज हम लोग नेक्स्ट मूव करते हैं। तो आज हमारा नेक्स्ट जो टैग है वो है हमारा फील्ड सेट। ये देखिए मैं लिखता हूँ ऑटोमेटिकली आ जाता है, फील्ड सेट आ गया। नेक्स्ट इसको बंद किया। अब फील्ड सेट हमारे पास क्या होता है बेसिकली, इसमें हमारे पास एक टैग होता है लेजेंड। ये देखें लिखा है लेजेंड और ये क्लोज कर दिया। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ साइन अप, ठीक है, कंट्रोल एस किया, ये ज़ीरो नहीं लिखना, साइन अप का बटन यहाँ पे लिखा, कंट्रोल एस किया। उसके बाद मैं नेक्स्ट लिखता हूँ इनपुट। इनपुट हमारे पास टाइप क्या है, इनपुट टाइप फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कर लेता हूँ कोई भी नेम, ठीक है, प्लेस होल्डर मैं कर लेता हूँ, place holder enter enter your name, ठीक है, ये मैं इसको क्लोज़ किया। सेम इसी की तरह का एक और टैग बना लेता हूँ जिसमें हम लोग पासवर्ड का ले लेते हैं। कंट्रोल we किया, यहाँ पे इनपुट टाइप मैं पासवर्ड कर लेता हूँ, इनपुट टाइप पासवर्ड किया, प्लेस होल्डर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ enter your password, control S किया, यहाँ पे जाके मैं रिफ़्रेश करता हूँ तो अब देखते हैं क्या हुआ है। ये देखें, ये अब हमारे पास मोस्टली यूज़ होता है जो वेबसाइट्स अक्सर यहाँ पे लास्ट पे करके हमारे पास ऐसे का एक बॉक्स बना होता है जिसमें हमारे पास ये इनपुट टैग्स यूज़ किए होते हैं, जहाँ पे आपने अपना नेम देना होता है, रोल नंबर वगैरह या फिर पासवर्ड्स वगैरह, इस तरह के हमारे पास बॉक्स बना होता है लास्ट पे। तो इसे हम इस तरह बना सकते हैं। पहले हमारे पास एक ये पूरा एक फील्ड सेट बन गया, यानी कि ये एक हम लोगों ने सेट बनाया और सेट के अंदर एक टैग यूज़ किया है जिसका नाम है लेजेंड। लेजेंड का टैग यूज़ करते हुए ये यहाँ पे मूव कर गया, साइन अप आ गया और उसके अंदर हम लोगों ने दो टैग लगाए हैं जो कि इनपुट्स के हैं। एक हमारे पास नेम वाला हमने इनपुट का टैग लगाया और एक हम लोगों ने लगाया पासवर्ड का, ठीक है। तो हमारे पास ये फील्ड सेट के बाद हम लोग नेक्स्ट टैग की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है, नेक्स्ट हमारे पास Textarea, ठीक है, ओपन किया, क्लोज़ किया।
अब मैं इसको फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ नेम, नेम लिखेंगे, नेम में हम कर लेते हैं मैसेज, यानी कि मैसेज लिखते हैं। ये अक्सर वहाँ पे यूज़ होता है, आप लोगों ने देखा होगा अक्सर वेबसाइट के लास्ट पे हमारे पास कमेंट बॉक्स होता है, ठीक है, ये उसके लिए यूज़ करते हैं हम लोग। फॉर एग्जांपल मैं यहीं पे इसका स्टाइल दे लेता हूँ। अब ये स्टाइल मैं यहाँ पे आप लोगों को समझ नहीं आएगा कि ये स्टाइल शीट मैं यहाँ पे कैसे यूज़ कर रहा हूँ। ये हमारे पास होती है इनलाइन कोडिंग, यानी कि टैग के अंदर ही हम लोग अपना स्टाइल का टैग यूज़ करके हम लोग सारी सी एस एस वाली जो उधर कोडिंग करते हैं वो इधर ही हम लोग स्टाइल कर लेते हैं, जो भी डिज़ाइन करना होता है। ये हमारे पास तीन तरह की होती हैं, एक होती है हमारे पास इनलाइन कोडिंग, एक हमारे पास होती है एक्सटर्नल और एक हमारे पास होती है इंटरनल। जब मैं आप लोगों को वो सी एस एस करवाऊँगा तब आप लोगों को बेटर समझ आएगी कि इनलाइन और एक्सटर्नल और इंटरनल इन तीनों में क्या फ़र्क है। स्टाइल, स्टाइल यहाँ पे मैं अब फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे देता हूँ विड्थ, ठीक है, ये देखें कंट्रोल स्पेस दबाया, विड्थ, विड्थ अब मैं दे देता हूँ यहाँ पे 200, ठीक है, 200 पी एक्स, और फिर मैं करता हूँ हाइट, हाइट भी मैं दे देता हूँ 200 पी एक्स, ये कोमा लगा दिया, कंट्रोल एस किया, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल मैं इसमें लिखता हूँ, कोई भी लाइन लिख देता हूँ, for example the cat was playing in the garden. अब मैं सेव करके जाता हूँ, यहाँ पे नेक्स्ट मूव करता हूँ, रिफ़्रेश करते हैं, ठीक है, ये देखें अब ये हमारे पास ये कमेंट बॉक्स है, ये मैंने पहले ऑटोमेटिकली पहले का लिखा हुआ है, ठीक है। आप लोग इसे चाहे रिमूव भी कर सकते हैं, नहीं करना वो आपकी मर्ज़ी है। ये तो मैंने सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए बताया कि ये कमेंट बॉक्स होता है, आप लोग जिस तरह मर्जी लें। फॉर एग्जांपल मैं इसे रिमूव करता हूँ, मैं कंट्रोल एस करता हूँ, अब नेक्स्ट जाके देखते हैं, रिफ़्रेश किया, ये देखें फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कुछ भी लिखता हूँ, ये देखें लिख हो रहा है, ये कमेंट बॉक्स में हमारे पास लिख हो रहा है, तो ये हमारे पास कमेंट के लिए यूज़ होता है। अच्छा जी, नेक्स्ट हम मूव करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास फॉर एग्जांपल मैंने इनपुट्स की कोई लिस्ट बनानी है, इनपुट्स ब्राउज़र्स की, इनपुट, इनपुट, अब मैं नेक्स्ट कर देता हूँ InputList, लिस्ट मैंने बनानी है। फॉर एग्जांपल मैंने लिस्ट कोई बनानी है ब्राउज़र की, ठीक है, इनपुट ये दिया, इसे क्लोज़ किया मैंने, ये इधर कर लेते हैं, ये हो गया, ठीक है। अब हमारे पास इसमें मैं देता हूँ नेम, नेम मैंने क्या देना है, नेम फॉर एग्जांपल मैंने ब्राउज़र का करना है तो मैं करता हूँ ब्राउज़र, कंट्रोल एस करता हूँ, इसे बैक मूव करता हूँ, ये ऊपर वाली लाइन में आ जाए, नहीं आ रहा, चलें यहीं पे ठीक है, इसे नीचे इंटर कर देते हैं, ठीक है, ये अब आ गया है। कंट्रोल एस किया, ठीक है, नेम ब्राउज़र। नेक्स्ट हम देखते हैं, अब इसमें मैं एक डाटा लिस्ट बनाऊंगा जिसमें सारे ब्राउज़र्स आएंगे। ठीक है, अब हम बनाते हैं डाटा लिस्ट। ये देखिए डाटा लिस्ट आ गया, ओपन किया, फिर मैं इसे क्लोज़ करता हूँ, ये क्लोज़ कर दिया। अब डाटा लिस्ट में मैंने जो आईडी देनी है वो हमारे पास ऊपर क्या है, ब्राउज़र, तो मैंने आईडी भी देनी है ब्राउज़र्स की। ठीक है, ब्राउज़र्स, कंट्रोल एस किया। ठीक है, अब यहाँ पे मैं ऑप्शन देता हूँ कि मैंने कौन-कौन से करने हैं ब्राउज़र उसमें ऐड करने हैं। ऑप्शन, ये देखें ऑप्शन आ गया। ऑप्शन में अब हमारे पास वैल्यू हम लोग देंगे, मैं इसे बंद करता हूँ। वैल्यू, अब वैल्यू इसमें क्या देनी, फॉर एग्जांपल मैंने एक लेना है गूगल, ठीक है, मैं इसे सेव करता हूँ। फिर मैं एक लेता हूँ ऑप्शन, ऑप्शन के यहाँ पे लिया, उसकी वैल्यू, वैल्यू क्या लिखी हमने, फॉर एग्जांपल फायरफॉक्स में लिख लेता हूँ या ओपेरा, जैसे आपको बेटर लगे या जो आपको पसंद है। तो मैं तीन चार यहाँ पे ब्राउज़र्स का लिखता हूँ, कंट्रोल वी किया कॉपी करके, यहाँ पे मैं लिखता हूँ for example Internet Explorer, Internet Explorer लिखा, ठीक है, कंट्रोल एस किया। अब यहाँ पे जाके देखते हैं कि हमारे पास क्या होता है। रिफ़्रेश किया मैंने, अब ये देखिए हमारे पास, ये हमारे पास निशान शो हो रहा है। तो ये देखें ये हमारे पास क्या आता है। फॉर एग्जांपल मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये देखें ये हमारे पास इनपुट्स ब्राउज़र में हमारे पास अक्सर हम लोग सर्च कर रहे होते हैं कि यहाँ पे हमारे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ओपेरा लिखता हूँ, ये देखें फ़ौरन ही ओपेरा आ गया। अक्सर हम सर्चिंग कर रहे होते हैं तो हमारे पास वहाँ पे आ जाता है, साइट पे ऑप्शन भी आ गया कि आप लोगों ने कौन सा ब्राउज़र चूज़ करना है। तो ये इसलिए टैग यूज़ हम लोग करते हैं, अक्सर सर्चिंग के लिए ये टैग हम वो वो मोस्टली यूज़ करते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट हम लोग मूव करते हैं, ये मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो नेक्स्ट हमारे पास है कैनवस। कैनवस हमारे पास वो टैग होता है जिस पे हम वर्क कर रहे होते हैं, यानी कि कैनवस कोई भी बोर्ड, क्लिप बोर्ड कह सकते हैं जिस पे हम वर्क करते हैं। ये वैसे सिंपल एक टैग था, मुझे मिल गया तो मैंने कहा चलो ये आपको भी बता देता हूँ। कैनवस फॉर एग्जांपल मैं इसकी विड्थ कर लेता हूँ 200, ठीक है, और उसके बाद इसकी हाइट जो है, इसकी हाइट मैं कर लेता हूँ फॉर एग्जांपल वो भी 200 पी एक्स कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। कंट्रोल एस करता हूँ, यहाँ पे जाते हैं, मूव करते हैं, रिफ़्रेश करते हैं, नहीं आया हमारे पास यहाँ पे। अब ये हमारे पास इसलिए नहीं आया क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे इसकी जो स्टाइलिंग है वो पूरी नहीं की। स्टाइल हम मैं देता हूँ स्टाइल फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे बॉर्डर दे देता हूँ। बॉर्डर बॉर्डर में क्या देता हूँ? थ्री पी एक्स ठीक है। पहले आप लोगों ने बॉर्डर लिखना है कि आप लोगों ने कितना रखना है। थ्री पी एक्स फिर आप लोग सॉलिड या कोई भी आप लोग दो तीन तरह के यहाँ पे शो होते हैं, ठीक है। ये देखें डैश्ड, इंसेट्स, आउटसेट, आप लोगों ने जो सा यूज़ करना है तो कर लें। सॉलिड मैं करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैंने ये करना है ब्लैक, ठीक है, तो मैं इसे सेव करता हूँ, कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं। ये देखें ये हमारे पास कैनवास है जिस पे हम रहते हुए सारा काम करते हैं। ये टैग वैसे था, मैंने आप लोगों को बता दिया, ये यूज़ तो नहीं होता बट फिर भी आपके इल्म में होना चाहिए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कैनवास के बाद हमारे पास क्या आता है। अब जो नेक्स्ट हमारे पास टैग आता है वो आता है Table का। अब हम लोग Table का टैग यूज़ करते हैं, ये मोस्टली हमारे पास यूज़ होता है। Table का टैग लगाया, ठीक है, ओपन किया और क्लोज़ किया इसे। अब जो Table का टैग है इसमें हमारे पास चार टैग होते होते हैं। एक हमारे पास टी आर होता है, एक हमारे पास टी डी होता है और एक हमारे पास टी एच होता है। जो हमारे पास Table है उसमें तो हम लोग तीनों टैग लगाते हैं, टी आर, टी डी और टी एच। जो हमारे पास टी आर है वो हमारे पास यूज़ होता है, वो जो हमारे पास हम लोगों ने रो बनानी होती है। और जो टी डी है वो हमारे पास कॉलम्स के लिए यूज़ होता है और टी एच वो हमारे पास हेडिंग के लिए यूज़ होता है। मैं यूज़ करके आप लोगों को बताता हूँ, आप लोगों को समझ लग जाएगी। अब हम लोग यहाँ पे आते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ टी आर, ओपन किया, क्लोज़ किया, यहाँ पे मैं इसे नीचे ले जाता हूँ, ठीक है, इसे मैं नेक्स्ट मूव करता हूँ, यहाँ से स्टार्ट करना है, मैंने आप लोगों को बताया भी था, इंटर करता हूँ। अब टी एच का मैं यहाँ पे करता हूँ। अब मैंने आप लोगों को बताया था कि टी एच का जो टैग है वो हमारे पास हेडिंग के लिए यूज़ होता है, ठीक है। कंट्रोल सी किया, इसे मैंने कंट्रोल we किया, फिर मैंने कंट्रोल we किया। अब पहली रो में हमने जो पहली लाइन है वो हम लोगों ने हेडिंग की बनानी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लिखता हूँ नेम और नेक्स्ट में मैं लिखता हूँ क्लास लिखता हूँ, फिर हम लोग लिखते हैं रोल नंबर हमारे पास जो है।
अब ये तो हमारे पास बन गई पहली रो। जो अब हमारे पास हम लोग नेक्स्ट बनाएंगे वो हमारे पास बनेगी इनके नाम, रोल नंबर, सेक्शन जो होंगे बच्चों के वो हम लोगों ने लिखने हैं। वो पहला था सिर्फ के हेडिंग के लिए, यानी कि मेन जो पॉइंट है। अब ये हमारे पास हम लोगों ने टी टी आर का यूज़ किया। अब हम लोग इसमें जो यूज़ करेंगे वो हमारे पास होगा टी डी, यानी कि हम लोगों ने पहले जो कॉलम बनाना है, जो पहली रो है उसमें जो लिखना है वो हेडिंग के टैग सारे होने हैं, और दूसरी, तीसरी, चौथी जितनी भी रो होंगी वो सारी हमारे पास होंगी वो टी डी के साथ, यानी कि उनके साथ कॉलम बनाएंगे टी डी, ठीक है। अब इसे मैं कॉपी करता हूँ यहाँ से, कंट्रोल सी किया, कंट्रोल we किया, फिर कंट्रोल we किया। फॉर एग्जांपल मेरा नाम सनान है तो मैं यहाँ पे सनान लिखता हूँ। और क्लास हमारे पास कौन सी है, for example B S C S है, ठीक है। और रोल नंबर मेरा वन टू थ्री है, कंट्रोल एस किया। फॉर एग्जांपल मैं एक और बना लेता हूँ, इसी को मैं कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी किया, कंट्रोल we किया। अब यहाँ पे मैं नाम चेंज कर देता हूँ, अली कर देता हूँ। उसके बाद सेक्शन जो है, जो क्लास है वो सी एस सी रहने देता हूँ, यहाँ पे वन टू फोर कर देता हूँ। कंट्रोल एस करते हैं, यहाँ पे जाते हैं, रिफ़्रेश करता हूँ, ये देखें ये हमारे पास अब नेम, क्लास, रोल नंबर और नेम के ये पहली हमारे पास टी आर यानी कि पहली रो, उसमें हमारे पास टी एच का ये पहला सारा कॉलम है जो रो है। और ये हमारे पास कौन सी रो है जो जिसमें हम लोगों ने टी डी लगाए हैं, ये भी टी डी वाली है। तो ये था हमारे पास Table का टैग। नेक्स्ट हम लोग करते हैं, नेक्स्ट में हमारे पास आता है जो डिटेल का tag. For example detail, details लिखते हैं, इसका टैग आया, ओपन किया, क्लोज किया। डिटेल के नाम से आप लोगों को क्या लगता है इसकी, ज़ाहिरी बात है नाम से शो हो रहा है डिटेल, यानी कि उसमें कोई भी होगी। फॉर एग्जांपल डिटेल करने हैं, फॉर मैं पहला लिखता हूँ समरी, समरी में मैं लिख देता हूँ फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट कॉलेज, ठीक है, उसका टैग बंद किया। नेक्स्ट मूव करते हैं, फॉर एग्जांपल मैं इसी को कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी किया, कंट्रोल we, control we. अब हमारे पास गवर्नमेंट कॉलेज, यहाँ पे मैं उसकी समरी लिखता हूँ कि गवर्नमेंट कॉलेज में हमारे पास रूम्स हैं, रूम्स का मेंशन कर देता हूँ मैं, और हमारे पास डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं, ठीक है, कंट्रोल एस करते हैं, यानी कि एक हमारे पास कॉलेज है। अब ये देखें यहाँ पे निशान आ गया, इसे मैं ओपन करता हूँ क्लिक करके, तो ये देखें उसकी डिटेल आ गई, उसमें रूम्स हैं, डिपार्टमेंट्स हैं। तो ये इसलिए टैग यूज़ करते हैं, यानी कि एक चीज़ की जो उसमें हमारे पास स्पेसिफिक उसकी चीज़ें होंगी, रूम्स होंगे, डिपार्टमेंट्स होंगे, वो हम लोग उसमें ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है जो सेंटर का टैग है, वो कैसे यूज़ करते हैं। सेंटर नाम से ज़ाहिर है, सेंटर में ऑफ कोर्स सेंटर में होगा सेंटर। फॉर एग्जांपल मैं अपना नेम लिखता हूँ, सनान अहमद लिखा, ठीक है। यहाँ पे मैं फ़िलहाल इसे ब्रेक कर देता हूँ, कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आके रिफ़्रेश करता हूँ, ये देखिए मैंने ब्रेक किया, नीचे आया और ये सेंटर में नाम आ गया। एड्रेस लिखना है तो उसके लिए एड्रेस का हम लोग यूज़ करते होते हैं टैग, ये देखें इसमें भी आ गया। फॉर एग्जांपल पंजाब है, पंजाब, ठीक है, कंट्रोल एस कर देता हूँ, यहाँ पे आता हूँ, रिफ़्रेश करता हूँ, तो ये देखिए थोड़ा सा ना इटैलिक हो गया है। तो ये एड्रेस के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। सेंटर का भी आप लोगों को पता चल गया है। नेक्स्ट हम लोग टैग करते हैं, एक हमारे पास डेल हम लोगों ने किया था तो उस पर क्रॉस आ गया था, उसकी तरह का एक और मिलता जुलता मुझे एक टैग मिला था, वो हमारे पास यहाँ पे एस के नाम से आता है, ठीक है। तो इसे मैं बंद करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं नेम लिखता हूँ, सेव किया, ये देखें ये भी वही वर्क कर रहा है, यानी कि डल कर देता है किसी भी चीज़ को। तो नेक्स्ट हमारे पास हम लोग करते हैं मार्क का टैग, यानी कि किसी चीज़ को मार्क करना। फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ आई लव प्रोग्रामिंग, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि मैं प्रोग्रामिंग को मार्क करना है, यानी कि उसे हाईलाइट करना है। ये देखें मार्क का ऑप्शन आ गया, इसे मैं क्लोज़ किया, ये मार्क इसे यहाँ पे वो क्लोज़ हो गया है। कंट्रोल एस करता हूँ, यहाँ पे आते हैं, देखते हैं, ये देखें आई लव प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग वाला जो पोर्शन है वो हमारे पास मार्क हो गया, ठीक है। अब एक मज़े का टैग है, उसे मर्की कहते हैं, वो है एम ए आर, ये देखें ये आ गया। इसमें याद करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, बस आपको थोड़ा सा हिंट होना चाहिए, आपने थोड़े से उसके स्पेलिंग लिखने, कंट्रोल स्पेस दबाना है तो ऑटोमेटिकली वो आ जाता होता है।
हम लोग यहाँ पे इसे क्लोज़ कर देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं इसमें लिखता हूँ, अपना नेम ही लिखता हूँ, सनान अहमद, ठीक है। मैंने कंट्रोल एस किया, मैं इसे रिफ़्रेश करता हूँ, देखना, ये देखें ये लाइन चल पड़ी। यानी कि किसी भी लाइन को आप लोगों ने मूव करना है तो उसके लिए ये टैग यूज़ करते हैं, एनिमेशन के तौर पे ये कह सकते हैं हम लोग। नेक्स्ट हम लोग करते हैं कमेंट, हमारे पास हम लोग कैसे करते हैं वेबसाइट में, उसके लिए हमारे पास ये शिफ्ट वन दबाएंगे तो ये वाला आपके पास निशान आ जाएगा। उसके बाद आप लोगों ने ये वाला लगाने हैं, ठीक है। ये देखें ये ब्लैक ब्लैक हमारे पास हो गया है, ठीक है। तो इसमें मैं लिख देता हूँ दिस इज़ ए कमेंट, ठीक है। अब इसे हमने उसी तरह बंद कर देना है। अब ये हमारे पास कमेंट हो गया है, यानी कि ये ये हमारे पास हम लोगों ने जो चीज़ भी कमेंट करनी है वो हम लोगों ने इस इनके दरमियान में लिखनी, जहाँ पे हमने लिखा है दिस इज़ ए कमेंट. तो ये हमारे पास टैग यूज़ होता है कमेंट के लिए, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग मूव करते हैं इस आगे जो हमारे पास है ना, वो मैं आप लोगों को ना थोड़ा सा कलर्स के बारे में आज आइडिया देता हूँ इसके साथ। अब कलर्स हमारे पास डिफरेंट तरह के होते हैं, कलर्स हमारे पास आर जी बी भी होते हैं। यहाँ पे मैं वैसे लिख देता हूँ आप लोगों को कलर आर जी बी, ठीक है। एक हमारे पास आर जी बी होते हैं, उसके बाद हमारे पास एच ई एक्स होता है, ठीक है। एच ई एक्स के बाद हमारे पास एच एस एल होते हैं, ठीक है, और हमारे पास एच एस एल ए होता है। अब हमारे पास ये मैं आप लोगों को बताता हूँ, ये आर जी बी जो हमारे पास है वो हमारे पास होता है रेड, ग्रीन और ब्लू। और जो हमारे पास एच ई एक्स है वो हमारे पास, ये मैं बताता हूँ, ये लिख के एक मिनट आप लोगों को बताता हूँ। ये हमारे पास रेड हमारे पास 256% होता है, और ये ज़ीरो और ये ज़ीरो, यानी कि ये इतने परसेंट होता है। और नेक्स्ट जो हमारे पास एच ई एक्स है वो हमारे पास पहले में हैश होता है, फिर ज़ीरो होता है, फिर ज़ीरो, फिर इस तरह, ठीक है। और जो हमारे पास एच एस एल है यानी कि ह्यू और सैचुरेशन और लाइटनेस, ह्यू हमारे पास ज़ीरो परसेंट, ठीक है। और नेक्स्ट वाला जो है ये हमारे पास इसमें हंड्रेड परसेंट होता है, और नेक्स्ट जो है हमारे पास फिफ्टी परसेंट होता है, ठीक है। ये हमारे पास कौन सा है, ह्यू, सैचुरेशन और लाइटनेस, ऊपर वाले रेड ग्रीन ब्लू, ठीक है। और उसके बाद आ जाता है एच एस एल ए, ये हमारे पास होता है hue, saturation, lightness and alpha. तो इनमें परसेंटेज कितनी होती है, पहले में नाइन यानी कि ह्यू में, और जो हमारे पास सैचुरेशन है उसमें हंड्रेड परसेंट होती है, ठीक है। और जो नेक्स्ट है उसमें हमारे पास 64% होती है, और जो लास्ट वाला अल्फ़ा है वो हमारे पास ज़ीरो होता है इसमें, ठीक हो गया। इसी तरह हमारे पास जैसे एच एस एल और एच एस एल ए है, इसी तरह हमारे पास आर जी बी और आर जी बी ए होता है, वो मैं लिखना भूल गया। आर जी बी ए हमारे पास क्या होता है, आर जी बी में पहला जो है रेड वो हमारे पास 255 होता है, नेक्स्ट 99 होता है, फिर 71, और जो लास्ट वाला हमारे पास अल्फ़ा होता है वो हमारे पास 0.4% होता है, ठीक है। ये हमारे पास थोड़ा सा कलर्स का था, ये मैंने आप लोगों को बता दिया। इसमें हमारे पास ये होता है कि अगर हम लोगों ने कलर चूज़ करने हैं ना, तो हम लोग कलर्स का वो नाम लिख के, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इस तरह लिखूँगा, अगर हैश के साथ कोई लिखना है नाम, फॉर एग्जांपल 999 इस तरह, ये हमारे पास कलर्स के कोड्स होते हैं जिसको हम यूज़ करते हुए कलर्स देते हैं, तो वो आप लोगों को स्टाइल शीट में पता चल जाएगा। मैंने ये आप लोगों को थोड़ा सा बता दिया है। तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा है, आज के लेक्चर में हम लोगों ने ये डाटा लिस्ट के बारे में थोड़ा सा पढ़ा है, Textarea के बारे में, ठीक है, और InputList वगैरह कैसे बनानी है, Table कैसे बनाना है, उसमें तीन चीज़ें यूज़ होती हैं, एक टी आर ओ यूज़ होता है, एक टी, टी हेड यूज़ होता है जिसे हम टी एच के टैग से यूज़ करते हैं, और एक हमारे पास टी डी होता है। नेक्स्ट हम लोगों ने किया डिटेल्स और सेंटर का टैग, एड्रेस, ठीक है, मार्क का टैग मर्की, और थोड़ा सा कलर्स के बारे में डिस्कस किया कि वो हम लोगों ने कैसे यूज़ करना है। तो इंशाल्लाह ये हम नेक्स्ट दो या तीन लेक्चर में इसे एच टी एम एल जितने भी हमारे टैग्स हैं वो हमारे ख़त्म हो जाएंगे। फिर हम मूव करेंगे C S S style sheet की तरफ। ठीक है गाइस, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, बाकी नेक्स्ट करेंगे इंशाल्लाह। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।